Hello student, this is Anupam Gambhir, you are watching anupamenglishclasses. Student, आज के इस वीडियो लेक्चर में class 12th English flamingo book से चैप्टर 6 poet and pancakes, जिसके ऑथर अशोका मित्रन है, इसके हम एक्सप्लेनेशन को कवर करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने देखा कि अशोका मित्रन जो हमारे इस चैप्टर के ऑथर हैं वो मद्रास के चेन्नई के जेमिनी स्टूडियो में काम करते हैं। हमें बताते हैं कि वहाँ पे ट्रक लोड हो हो के, यानी कि बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में पैनकेक्स आता था। पैनकेक्स स्टूडेंट ये प्रोडक्ट है जो कि आर्टिस्ट को लगाया जाता है मेकअप करते समय। तो अशोका मित्रन बताते हैं कि इतना ज़्यादा पैनकेक्स आता था और आर्टिस्ट को बहुत ही ज़्यादा लगाया जाता था मेकअप डिपार्टमेंट के द्वारा। कभी-कभी तो वो जो, अ, एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं वो कैसे दिखते थे, भूत की तरह दिखते थे। तो हमने यहाँ तक देखा था। पेज नंबर 59 से स्टार्ट करते हैं second paragraph. In those days I worked in a cubicle two whole side of which were French windows. बता रहे हैं कि जिन दिनों मैं वहाँ काम करता था तो मैं एक क्यूबिकल रूम में काम करता था। क्यूबिकल रूम यानी कि, अ, क्लोज्ड रूम से मतलब होता है स्टूडेंट। और कह रहे हैं कि छोटा सा केबिन जैसा क्यूबिकल एक रूम था जहाँ वो काम करते थे। और जो वहाँ विंडो लगी हुई थी, कह रहे हैं अब मुझे पता चला है कि उस विंडो को क्या कहते हैं, फ्रेंच विंडो कहते हैं, जो कि दोनों साइड से खुलती है। I did not know at that time they were called French window. कह रहे उस समय मुझे नहीं पता था कि ऐसी विंडो को फ्रेंच विंडो कहा जाता है। Seeing me sitting at my desk tearing up newspaper day in the day out. कह रहे हैं कि जब मैं वहाँ पे बैठा होता था अपने क्यूबिकल रूम में तो उनका काम क्या था स्टूडेंट कि न्यूज़पेपर की क्लिक, अ, कट करके और वो कटिंग कर करके रखते थे और उसको जहाँ भी पेस्ट करना होता था या ज़रूरत होती थी तो उसको संभाल के रखते थे। न्यूज़पेपर की कटिंग का उनका काम था। अब बता रहे हैं कि most people thought I was doing next to nothing. और वो कह रहे हैं कि म, वहाँ पे डिपार्टमेंट में उस स्टूडियो में सभी लोग सोचते थे कि ये तो बेकार का ही काम करते हैं, इनका कोई काम है कि न्यूज़पेपर की क्लिप कट करते हैं। It is likely that the boss thought likewise too. और वो बताते हैं कि, अ, इवन कि बॉस भी ऐसा ही समझते थे कि मेरा जो काम है वो ज़्यादा टफ नहीं है, ऐसे ही मैं काम करता हूँ। So anyone who felt I should be given some occupation would barge into my cubicle and deliver an extended lecture. अब बताते हैं कि मुझे ऐसे काम करते हुए, अ, ऐसे सोचते थे लोग कि ये तो खाली ही है और कोई भी वहाँ पे बार्ज होके आ जाता था। बार्ज यानी कि स्टूडेंट बिना परमिशन के अंदर आ जाना। तो कह रहे कोई भी आ जाता था अंदर और लेक्चर देना, अपना बेफालतू की बातें करना मेरे साथ शुरू कर देते थे। The boy in the makeup department had decided I should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go waste in a department fit only for barbers and perverts. आगे ऑथर बताते हैं कि फिर एक दिन एक वो बॉय आ गया। यहाँ पे हम फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं कि ये जो ऑफिस बॉय था, ऑफिस बॉय का काम होता है चाय पानी वगैरह लाना, लेकिन जब वहाँ स्टूडियो में जब बहुत ही ज़्यादा क्राउड हो जाती थी, जिस दिन क्राउड का मेकअप होता था, तो ये ऑफिस बॉय भी उस उनके मेकअप में जुट जाता था। तो ऑथर बताते हैं कि फिर ये भी आ जाता था मेरे क्यूबिकल रूम में, तो बॉय भी आ जाता था और अपना लेक्चर देना मेरे को शुरू कर देता था, बेफालतू की बातें मेरे साथ डिस्कस करता था। और एक दिन वो कहने लगा कि मैं तो यहाँ पे बेकार में ही काम कर रहा हूँ, मेरे पास तो बहुत टैलेंट है कि मुझे तो लिटरेसी भी आती है, यानी कि मैं तो पोइट्री भी कर लेता हूँ, मैं पोएट हूँ, तो यहाँ तो केवल इस डिपार्टमेंट में तो वही लोग फिट है जैसे बार्बर और परवर्ट्स। परवर्ट्स की मीनिंग होती है स्टूडेंट those who copy, जो लोग कॉपी कर लेते हैं। तो कह रहे हैं जो बार्बर हैं और या परवर्ट्स हैं, ऐसे लोग ही इस डिपार्टमेंट में काम करने के लिए फिट हैं। ये कौन कह रहा है? ये ऑफिस बॉय कह रहा है। किससे कह रहा है? हमारे ऑथर से कह रहा है। Soon I was praying for crowd shooting all the time. कि मैं तो प्रे कर रहा था भगवान से कि ये जो क्राउड की शूटिंग है, जब शूटिंग के दौरान बहुत सारी क्राउड आ जाती है तो वो जो मेकअप डिपार्टमेंट के लोग हैं वो मेकअप करने के लिए कम पड़ते हैं, तो उन दिनों ये ऑफिस बॉय भी शूटिंग करता था, जैसा कि हम फर्स्ट पार्ट में पढ़ ही चुके हैं। तो हमारे ऑथर प्रे करते हैं कि ये जो क्राउड की शूटिंग है वो हमेशा चलती रहे। Nothing short of it could save me from his epic, जिससे कि मैं इसके एपिक से बच पाऊँ। एपिक की मीनिंग होती है स्टूडेंट लेंदी टॉक। कह रहे ये जो बेफालतू की लंबी लंबी बातें मेरे साथ करता है, इन बातों से मैं बच जाऊँ और मैं प्रे करता हूँ कि वो जो शूटिंग है, क्राउड की शूटिंग, वो हमेशा ही चलती रहे। Next paragraph, in all instances of frustration you will always find the anger directed towards a single person openly or covertly, and this man of the makeup department was convinced that all his woes, ignominy and neglect were due to Kothamangalam Subbu. तो यहाँ पे हमारे ऑथर बता रहे हैं कि ये जो ऑफिस बॉय है इसका जितना भी फ्रस्ट्रेशन, जितना भी इसका गुस्सा था, कवर्टली की मीनिंग होती है सीक्रेटली और वोज की मीनिंग होती है प्रॉब्लम या ट्रबल्स, और इग्नोमिनी की मीनिंग होती है डिस्ग्रेस। वो कहते हैं कि इसके फेस का जितना भी फ्रस्ट्रेशन था, जितना इसका गुस्सा था, वो सब सुब्बू के लिए था। सुब्बू कौन है? वहाँ जो मेकअप डिपार्टमेंट है उसका सेकंड नंबर पे, सबसे ऊपर बॉस होता है और सेकंड नंबर पे ये सुब्बू था। कह रहे इसका जितना भी फ्रस्ट्रेशन है वो केवल और केवल सुब्बू के लिए था और वो उसी की बातें आके हमारे ऑथर के साथ डिस्कस भी करता था। Subbu was the number two at Gemini studio. जो सुब्बू था वो नंबर टू पे था जेमिनी स्टूडियो में। He could not have had a more encouraging opening in films than our grown up makeup boy had. और वे बता रहे हैं कि जब सुब्बू ने ये ऑफिस ज्वाइन किया था तो वो भी एक ऑफिस बॉय की तरह था, यानी कि उसकी पोजीशन भी ऑफिस बॉय की थी, लेकिन धीरे धीरे उसने अपने आप को ग्रोन अप किया और वो जेमिनी स्टूडियो के मेकअप डिपार्टमेंट के सेकंड नंबर पे आ गया। On the contrary, he must have had to face more uncertain and difficult time for when he began his career, there were no formally established film producing companies or studio. तो ऑथर कहते हैं कि बल्कि इसने तो ज़्यादा स्ट्रगल किया। कॉन्ट्रेरी की मीनिंग होती है अपोजिट, मतलब अगर कंपैरिजन किया जाए सुब्बू का इस ऑफिस बॉय से, जो इस समय ऑफिस बॉय है उससे कंपैरिजन किया जाए, तो कहते हैं कि इसने तो ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन को हैंडल किया है, ये जो अब सेकंड नंबर पे आ गया है सुब्बू, लेकिन इसने, ये जो इस समय ऑफिस बॉय है, इसने तो ज़्यादा स्ट्रगल नहीं की। क्यों? क्योंकि जिस टाइम पे वो आया था तो उतनी तो फिल्म प्रोड्यूसिंग और कंपनीज और स्टूडियो भी तब नहीं होते थे। Even in matter of education, especially formal education, Subbu could not have had the appreciable lead over our boy. अब ऑथर ये भी बताते हैं कि अगर एजुकेशन के कंपैरिजन में देखा जाए, सुब्बू की एजुकेशन उतनी अच्छी नहीं है जितनी की एजुकेशन इसकी अच्छी है। ऑफिस बॉय ज़्यादा पढ़ा लिखा है और उस समय तो ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी एजुकेशन वगैरह की नहीं थी जितनी अब है। But by virtue of being born a Brahmin, a virtue indeed, he must have had exposure to more affluent situation and people. By virtue of की मीनिंग होती है स्टूडेंट गुड लक, और एक्सपोजर की मीनिंग होती है एक्सपीरियंस, और एफ्लुएंट की मीनिंग होती है रिच या बेटर। तो कह रहे हैं कि अगर गुड लक की तरफ से भी देखा जाए तो ये जो सुब्बू है इसका लक बहुत अच्छा है, ये ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता है, इसकी फाइनेंशियल सिचुएशन भी इस ऑफिस बॉय के कंपैरिजन में अच्छी थी। He had the ability to look cheerful and all the time even after having had a hand in a flop film. और कह रहे हैं कि वो जो सुब्बू था वो हमेशा चीयरफुल रहता था, हमेशा हैप्पी रहता था, और कभी फिल्म कोई फ्लॉप भी हो जाती थी तब भी वो घबराता नहीं था और हैप्पी रहता था। He always had work for somebody, और वो किसी के लिए भी काम करने को तैयार हो जाता था। He could never do things on his own, but his sense of loyalty made him identify himself with his principal completely and turn his entire creativity to his principal's advantage. यहाँ पे प्रिंसिपल आया है स्टूडेंट सुब्बू के बॉस के लिए, जो हेड थे उस डिपार्टमेंट के। तो कह रहे हैं कि वो बहुत ही लॉयल था, जो सुब्बू था बहुत ही loyal means I strong feeling of support for someone, किसी के लिए भी मतलब बहुत अच्छी फीलिंग रखता था। और जो अपने जो बॉस थे, प्रिंसिपल आया बॉस के लिए, और जो उनके बॉस थे उनके एडवांटेज यानी कि उसके फ़ायदे की जो भी बात होती थी उसको वो पूरी तरह से करने के लिए हमेशा तैयार रहता था। He was tailor made for film. Tailor made की मीनिंग होती है स्टूडेंट आइडियल। तो वो हमेशा फिल्म मेकिंग के लिए भी, फिल्म्स के लिए भी आइडियल था। उसके बिना फिल्म मेकिंग भी अधूरी रहती थी। There was a man who could be inspired when commanded. Commanded मतलब ऑर्डर। तो जब भी कभी उनके बॉस कोई भी उसको ऑर्डर देते थे तो वो उसको कंप्लीट करने के लिए हमेशा इंस्पायर्ड रहता था, हमेशा प्रेजेंट रहता था। The rat fights the tigers under water and kills her but takes pity on the cubs and tends them loving. तो यहाँ पे वहाँ जो बहुत सारी फिल्म बनती हैं स्टूडियो में, तो उसके एक सीन को बताते हुए बता रहे हैं हमारे ऑथर कि एक जो रैट होता है वो टाइग्रेस को मार देता है पानी के अंदर, और लेकिन उनके जो कब्स होते हैं यानी कि जो टाइग्रेस के बच्चे होते हैं टाइगर के, उनको उस पर दया आ जाती है। किसको? रैट को उस पर दया आ जाती है। तो कुछ ऐसा सा सीन प्रेजेंट किया गया। I did not know how to do the scene. The producer would say and Subbu would come out with four ways of the rat pouring affection on its victims offspring. तो यहाँ पे ऑथर बता रहे हैं कि इस प्रकार का सीन प्रोड्यूसर को समझ नहीं आ रहा था कि किस प्रकार से पर्दे पर दिखाया जाए, लेकिन ये जो सुब्बू था इसने इस सीन को दिखाने के चार तरीके बता दिए। मतलब कि वो इतना इंटेलिजेंट था फिल्म मेकिंग में। Good, but I am not sure it is effective enough. The producer would say, and in a minute Subbu would come out with 14 more alternatives. तो जब उनने सुब्बू ने बताए तरीके, चार तरीके बताए, लेकिन प्रोड्यूसर को फिर भी अच्छा नहीं लगा, जचे नहीं वो सारे तरीके। तो उसके बाद बता रहे हैं हमारे ऑथर कि सुब्बू ने 14 तरीके और बता दिए कि इस टाइप से हम सीन को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो आप समझिए कि वो इतना ज़्यादा क्लेवर था कि वो सोचता था कि ऐसे नहीं तो ऐसे, वो हर तरीके से सीन को पेश करना जानता था। Film making must have been and was so easy with a man like Subbu around, and if ever there was a man who gave direction and definition to Gemini Studio during its golden years, it was Subbu. और ऑथर बता रहे हैं कि सुब्बू इतना इंटेलिजेंट था, इतना क्लेवर था, फिल्म मेकिंग इतने अच्छे से जानता था कि अपने गोल्डन ईयर्स में, यानी कि जब वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा था, उन ईयर्स में उसकी वजह से ही जेमिनी स्टूडियो इतना फेमस हो पाया था। Subbu had a separate identity as a poet and through though he was certainly capable of more complex and higher forms. He deliberately chose to address his poetry and masses. अब ऑथर बता रहे हैं कि जो सुब्बू था वो सेकंड नंबर पे तो था ही जेमिनी स्टूडियो में, इसके अलावा वो छोटी मोटी पोइट्री, पोइट्री भी करता था, पोम भी लिखता था। और वो कैसी पोम लिखता था, बहुत ही कॉम्प्लेक्स नहीं लिखता था, हायर फॉर्म्स वाले नहीं, थोड़ा इजी लैंग्वेज में लिखता था, जिससे कि उनकी पोइट्री मासेज यानी कि, अ, सभी को समझ में आ जाए, इजी रूप में वो पोएम लिखता था। His success in films overshadows and dwarfed his literary achievements और सो हिज क्रिटिक्स फेल्ट। शैडो की मीनिंग होती है स्टूडेंट दब के रह जाना। ऑथर बताते हैं कि वो पोइट्री तो बहुत अच्छी करता था, लेकिन वो जो फिल्म मेकिंग में उसको जो सफलता मिली थी उसके वजह से जो उसकी पोइट्री का काम है वो दब के रह गया। और क्रिटिक्स कौन होते हैं जो जज करते हैं कि ये काम अच्छा है या नहीं, तो वो क्रिटिक्स भी ऐसा ही फील करते थे कि ये जो उसकी पोइट्री की, अ, हुनर है, जो पोइट्री से लिखना जानता है, उसका इतना अच्छी पोइट्री भी लिखता है, लेकिन उसका वो हुनर ये इसकी फिल्म मेकिंग के काम से दब के रह गया, ओवरशैडोड हो गया। He composed several truly original story poems in folk, retain and diction and also wrote a sprawling novel, Thillana Mohanambal, with dozens of very deftly etched character. Deftly की मीनिंग होती है स्टूडेंट क्लेवरली, और डिक्शन का मतलब होता है द स्टाइल ऑफ, रिटेन मतलब होता है लाइंस दैट आर रिपीटेड। जो भी पोम लिखता था वो कैसे कंपोज की जाती थी, अ, एक ट्रू स्टोरी पे कंपोज होती थी। और, अ, जो एक उसने नॉवल लिखा था Thillana Mohanambal with the dozen और वेरी डिफिटली, डिफिटली मतलब क्लेवरली। सुब्बू ने इस नॉवल में हर करेक्टर को इतनी चतुराई के साथ पेश किया था कि उस नॉवल की एक एक चीज़, एक एक करेक्टर की एक एक सिचुएशन समझ में आती है। He quite successfully recreated the mood and manner of devadasis of the early twentieth century. Twentieth century से पहले देवदासीज किसको कहा जाता है स्टूडेंट? जो तमिल में मंदिर में अलग-अलग वे से जो लड़कियां पूजा करती हैं उसे देवदासीज कहा जाता है। तो उन गर्ल्स की मूड और मैनर को भी उसने बहुत ही, अ, चतुराई के साथ पेश किया था, जो कि ट्वेंटीथ सेंचुरी में वो देवदासीज करती थी उनके मूड को। He was an amazing actor. He never aspired to the lead roles, but whatever subsidiary role he played in a, any of the films, he performed better than the supposed main players. अब बताया जा रहा है कि वो जो मेन प्लेयर के पास जो रोल करते हैं, यानी कि सेकंड नंबर पे जब प्लेयर कर, प्ले करते हैं तो वो भी वो बहुत बखूबी से निभाता था वो रोल भी। तो इससे ये पता चलता है कि, कि सुब्बू एक अच्छा पोएट होने के साथ साथ एक अच्छा प्रोड्यूसर और एक आर्टिस्ट भी था। और जब कभी सेकंड रोल की ज़रूरत होती थी, यानी कि जो फिल्म में मेन रोल होता है उसके बाद सेकेंडरी रोल की जब कभी भी ज़रूरत होती थी तो उसको भी वो बहुत बखूबी निभाता था। तो जिससे पता चलता है कि वो एक अच्छा आर्टिस्ट भी था। साथ स्टूडेंट ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसी के आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।